Hello everyone, this is Prashant Singh and welcome to AEC plus. मैं आशा करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे और आपकी पढ़ाई बेहतर तरीके से चल रही होगी। देखिए, हमारे जीवन में ज्ञान जितना आवश्यक है उतना ही आवश्यक उस ज्ञान के आधार पर अनुभव भी है, क्योंकि ज्ञान से हमको शब्दों और अलग-अलग चीजों के बारे में नॉलेज जो है वो प्राप्त होता है, लेकिन उस ज्ञान के आधार पर जब हमको अनुभव की प्राप्ति होती है तो कहीं ना कहीं अगर हम बात करें तो हमको शब्दों के साथ-साथ उनके अर्थ भी समझ में आने लगते हैं। इसी चीज को समझाने के लिए मेरे पास जो लाइन है वो ये कि ज्ञान से शब्द समझ में आते हैं और अनुभव से उसके अर्थ समझ में आते हैं। तो यहाँ पर याद रखिएगा कि आपको ज्ञानी तो बनना है, आपको नॉलेज तो गेन करना है, लेकिन साथ ही साथ उससे रिलेटेड एक्सपीरियंस जो है वो भी आपको गेन करना है, ताकि आपके आगामी भविष्य में, ताकि आपके निकट भविष्य में वो एक्सपीरियंस जो है वो भी काम आए। लास्ट क्लास में मैंने आपसे जो क्वेश्चन पूछा था वो था कि who appoint as principal DG of Akashvani, Akashvani के प्रधान महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया था, किया गया है। तो आकाशवाणी की अगर हम बात करें तो हाल ही में जिनकी नियुक्ति हुई है उनका नाम है डॉक्टर वसुधा गुप्ता। तो यहां पर तो आपको फोटो से इनका चेहरा देखकर और याद रह जाएगा कि वसुधा गुप्ता जी हैं, लेकिन एग्जाम में फोटो नहीं मिलेगी, इसलिए सीधे नाम भी याद रखिए कि सर डॉक्टर वसुधा गुप्ता जो हैं वो हाल ही में प्रिंसिपल डीजी ऑफ आकाशवाणी के पद पर नियुक्त की गई हैं। आज का जो पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, उसकी अगर बात करें तो बोल रहा है किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री खेल क्षमता पुनर्निर्माण आकांक्षाएं और आजीविका योजना, जिसे आप सबल के नाम से जानते हैं, उसकी शुरुआत की है। किस राज्य में यह सबल योजना की शुरुआत की गई है? वो योजना है, वो राज्य है हिमाचल प्रदेश। और हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू की अगर हम बात करें तो उन्होंने इस योजना की शुरुआत की है। इस योजना का उद्देश्य क्या है? तो इसके उद्देश्य की अगर हम बात करते हैं तो याद रखिए कि सोलन, हमीरपुर और शिमला जिलों के लगभग 400 स्कूलों में विशेष रूप से विकलांग बच्चों की क्या करना है, देखभाल करना है। और उन बच्चों की देखभाल से संबंधित जो योजना है उसी को आप सबल के नाम से जानते हैं। बात समझ में आ रही है? दूसरा अगर हम इसमें देखें तो हिमाचल प्रदेश जो है वो माउंटेन स्टेट के नाम से भी जाना जाता है। Himachal Pradesh is also called mountain state. Governor की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो हिमाचल प्रदेश के जो गवर्नर है वो है शिव प्रताप शुक्ला और जो सीएम है उनका नाम है सुखविंदर सिंह सुक्खू। तो ये तीन पॉइंट जो हैं ये आपको हिमाचल प्रदेश के बारे में ये भी याद रखने हैं। बात समझ में आ रही है? क्वेश्चन नंबर सेकंड की हम बात करते हैं, who was appointed principal director general of PIB. PIB का प्रधान महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो पीआईबी के प्रधान महानिदेशक जो हैं वो मनीष देसाई को नियुक्त किया गया है। और मनीष देसाई जो हैं वो 1 सितंबर 2023 से प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो या जिसे आप पीआईबी के नाम से जानते हैं उसके प्रधान महानिदेशक के रूप में पद ग्रहण उन्होंने किया है।
मनीष देसाई की बात करें तो राजेश मल्होत्रा की सेवानिवृत्ति के बाद ये पद संभाला। तो अगर आपसे पूछता है कि सर इनसे पहले कौन थे, तो आप बताइए कि राजेश मल्होत्रा थे। मनीष देसाई उन्नीस सौ नवासी बैच के भारतीय सूचना सेवा अधिकारी हैं। याद रखिएगा कि ये भारतीय सूचना सेवा अधिकारी या इंडियन इंफॉर्मेशन सर्विसेज ऑफिसर हैं, बात सर्विस ऑफिसर हैं। अपनी वर्तमान भूमिका से पहले देसाई केंद्रीय संचार ब्यूरो में प्रधान निदेशक के तौर पर पदस्थ किए गए थे। तो इतनी चीजें जो हैं वो आपके लिए जरूरी हैं उसमें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करते हैं तो बोल रहा है कि राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण ने किस राज्य में धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व की स्थापना को मंजूरी दे दी गई है? किस राज्य में धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व जो है उसकी स्थापना हुई है और ये कौन से नंबर का टाइगर रिजर्व है? तो याद रखिएगा कि फिफ्टी फोर्थ नंबर का है। और भारत में अगर हम टाइगर रिजर्व की बात करते हैं तो उनकी संख्या कितनी हो गई है? उनकी संख्या बढ़कर चौवन हो गई है, फिफ्टी फोर हो गई है। बात समझ में आ रही है? अब क्वेश्चन ये उठता है कि सर ये धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व जो है वो कहां पर है? तो वो है राजस्थान में। बात समझ में आ रही है? तो राजस्थान में धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व को अभी अनुमति प्रदान की गई है और चौवनवां देश का टाइगर रिजर्व के तौर पर उसको विकसित किया जाएगा। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण ने राजस्थान में धौलपुर टाइगर रिजर्व की स्थापना को मंजूरी दे दी। अब यहां पर देखिए, मुकुंदरा हिल्स, रामगढ़ विषधारी, रणथंभौर और सरिस्का के बाद राजस्थान में पांचवां बाघ अभ्यारण्य टाइगर रिजर्व है ये। तो आपको अगर राजस्थान के टाइगर रिजर्व पूछे जाते हैं तो याद रखिएगा कि मुकुंदरा हिल्स, रामगढ़ विषधारी, रणथंभौर और सरिस्का के बाद में एक और नाम याद रख लीजिए जो धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व के नाम से जाना जाएगा। अब टाइगर रिजर्व के बारे में हम देख रहे हैं तो एक चीज और सुन लीजिए कि विश्व भर में जितने भी टाइगर हैं उसकी पचहत्तर प्रतिशत की जन उसकी पचहत्तर प्रतिशत की जो आबादी है वो भारत में पाई जाती है। और दो हज़ार बाईस की टाइगर की जनसंख्या के आधार पर अगर हम देखें तो उनकी संख्या जो थी वो थ्री वन सेवन सिक्स हो गई है, तीन हजार एक सौ सड़सठ हो गई है। और वर्तमान में भारत में जो टाइगर रिजर्व की संख्या है वो कितनी हो गई, तो वो मैं आपको बता ही चुका हूं कि वो चौवन हो गई है। बात समझ में आ रही है? चलिए क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। Where was the G twenty forest health workshop inaugurated recently? हाल ही में जी ट्वेंटी वन स्वास्थ्य कार्यशाला का उद्घाटन कहां किया गया है? तो यहां देखेंगे तो ऑप्शन नंबर थ्री या बेंगलुरु में जी ट्वेंटी के <coughs> फॉरेस्ट हेल्थ वर्कशॉप का इनॉग्रेशन जो है वो हाल ही में किया गया है। <coughs> माफ करिए। अब देखिए, अब बात आती है कि सर ये जी ट्वेंटी क्या है? तो जी ट्वेंटी की अगर हम बात करें तो जी ट्वेंटी जो है वो उन्नीस देश और एक, अगर हम बात करें 19 देश और यूरोपियन यूनियन इनका समूह है, ठीक है। जी ट्वेंटी की जो मेजबानी है वो भारत कर रहा है इस बार। मेजबानी कौन कर रहा है? तो भारत कर रहा है। और जी ट्वेंटी के जो अध्यक्ष हैं वो नरेंद्र मोदी साहब हैं। बात समझ में आ रही है कौन है हाल ही में? तो नरेंद्र मोदी जी हैं। क्या? जी ट्वेंटी के अध्यक्ष, ठीक है। अभी बात समझ में आ रही है, तो ये एक बेहतर चीज है। जी ट्वेंटी के बारे में कुछ और चीजों के बारे में अगर देखें तो केंद्रीय कृषि और विकास कल्याण राज्य मंत्री शोभा करंदलाजे ने बेंगलुरु में जी ट्वेंटी के स्वास्थ्य कार्यशाला का उद्घाटन किया है। कार्यशाला का जो विषय है वो है एक स्वास्थ्य अवसर और चुनौतियां। तो ये आपको थीम भी, इसका सब्जेक्ट भी याद रखना पड़ेगा कि one health opportunities and challenges जो हैं वो इसका, इस वर्कशॉप का थीम जो है वो बनाया गया है और इस थीम पर आधारित जो समिट है वो की जा रही है। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता का जो विषय है वो एक पृथ्वी एक परिवार और एक भविष्य है। One earth one family one future जो है वो इसका थीम है, किसका? जी ट्वेंटी का। और लक्ष्य की अगर हम बात करते हैं तो राष्ट्रों के बीच में ज्ञान, अनुभव और संसाधनों को साझा करने के लिए एक सामंजस्यपूर्ण प्रणाली का निर्माण करना है। भारत की अगर मैं बात करता हूं तो भारत जो है वो 1 दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक जी ट्वेंटी की अध्यक्षता करेगा। बात समझ में आ रही है? तो अगर आपसे पूछा जाए कि भारत जो है वो कब तक इसकी मेजबानी करेगा, कब तक अध्यक्ष रहेंगे नरेंद्र मोदी, तो याद रखिए कि 1 दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत के पास में रहेगी। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं। Who has recently been appointed as its brand ambassador of Century Mattress Company? Century Mattress Company के हाल ही में किसे ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है पीवी सिंधु को। और पीवी सिंधु जो है उनके बारे में मुझे अलग से बहुत ज्यादा बताने की आवश्यकता नहीं है, नाम ही काफी है। और देश के लिए उन्होंने इस तरीके से अपना खेल प्रदर्शन किया है कि लगातार भारत को उनके ऊपर गर्व जो है वो होता रहता है। पीवी सिंधु से संबंधित अगर मैं अवार्ड के बारे में बात करूं तो यहाँ पर कुछ अवार्ड उनको दिए गए हैं। 2013 में अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया, 2015 पद्मश्री दिया गया, 2016 मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित हुई, 2019 में BBC sports women of the year बनी और 2021 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। तो ये मेन मेन इनके अवार्ड हैं और इनको याद रखिए कि पद्मश्री कब मिला, पद्म भूषण कब मिला और अर्जुन अवार्ड कब मिला, मेजर ध्यानचंद कब मिला, ये पॉइंट आपको याद रखने पड़ेंगे।
क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर सिक्स बोल रहा है who has been recently elected the president of Zimbabwe. हाल ही में जिम्बाब्वे के प्रेसिडेंट या राष्ट्रपति किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में दूसरी बार ये बने हैं, ठीक है, दूसरी बार बने हैं और आखिरी बार है, इसके बाद नहीं बनेंगे। दूसरी बार इमरसन मंगाग्वा को क्या किया गया है? जिम्बाब्वे का राष्ट्रपति नियुक्त किया गया है। जिम्बाब्वे की अगर मैं राजधानी की बात करता हूं तो उसकी राजधानी है हरारे, राइट। तो ये याद रखिएगा कि जिम्बाब्वे के जो दूसरी बार राष्ट्रपति के रूप में चयनित हुए हैं उनका नाम है इमरसन मंगाग्वा और ये दूसरी बार हुए हैं और इनका अंतिम कार्यकाल होगा और जिम्बाब्वे की जो राजधानी है वो हरारे। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं, which state government has recently announced setting up a pink toilet for women. हाल ही में हाल ही में किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए गुलाबी शौचालय या पिंक टॉयलेट स्थापित करने की घोषणा की है? तो किस राज्य सरकार का ये कदम है? तो वो त्रिपुरा गवर्नमेंट के द्वारा पिंक टॉयलेट का कॉन्सेप्ट जो है वो लाया गया है और अभी जो न्यूज में है वो त्रिपुरा गवर्नमेंट के पिंक टॉयलेट फॉर वुमेन की चीजें न्यूज में दिखाई दे रही हैं। अब यहां पर बात आती है कि सर पिंक टॉयलेट तो समझ में आ गया, अगर पिंक टॉयलेट की बात आएगी तो हम त्रिपुरा बता देंगे, लेकिन त्रिपुरा के बारे में कुछ और भी चीजें अगर देखें, कुछ फेमस चीजें देखें तो क्या-क्या है। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री की अगर बात करें तो मणिक साहा ने कहा कि त्रिपुरा सरकार ने शहरी क्षेत्रों में महिलाओं के लिए गुलाबी शौचालय स्थापित करने के प्रसार प्रयास जो है वो शुरू कर किए हैं और लगातार महिलाओं से संबंधित अगर हम बात करें तो पिंक टॉयलेट के तौर पर टॉयलेट जो है वो डेवलप किए जाएंगे, है ना। दूसरा अगर हम बात करें तो चकमा और हलमात ये दोनों त्रिपुरा की प्रमुख जनजातियों में गिनी जाती हैं, तो ये दो नाम आपको याद रखना है। त्रिपुरा के राज्यपाल की बात करें तो सत्यदेव नारायण आर्य हैं, मुख्यमंत्री हैं माणिक शाह और मुख्य सचिव वर्तमान में जेके सिन्हा जी हैं। बात समझ में आ रही है। क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं तो बोल रहा है कि हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने कन्या सुमंगला योजना की राशि में वृद्धि की है? Recently which state government has increased the amount of मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना। हाल ही में किसने कन्या सुमंगला योजना में वृद्धि की है? तो वो और कोई नहीं बल्कि उत्तर प्रदेश सरकार के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ जी, और उत्तर प्रदेश सरकार ने ही सुमंगला योजना के राशि में वृद्धि की है जिसको दस हजार कर दिया गया है और ये बोला जा रहा है कि बाद में उसको पंद्रह हजार और फिर पच्चीस हजार रुपए तक कर दिया जाएगा। बात समझ में आ रही है। कन्या सुमंगला योजना की बात करें तो लगभग सोलह दशमलव दो चार लाख करोड़ अगर हम देखें तो 16.24 लाख करोड़ का भुगतान जो है वो इस योजना में किया जाएगा और माध्यम से, इस योजना के माध्यम से रा, राज्य में आर्थिक रूप से कमजोर जो बेटियां होंगी उनको जन्म से लेकर और ग्रेजुएशन तक वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। तो बर्थ से लेकर और ग्रेजुएशन लेवल पर, स्नातक लेवल पर उनको वित्तीय सहायता जो है वो प्रदान की जाती रहेगी। किसके द्वारा? यूपी गवर्नमेंट के द्वारा। बात समझ में आ रही है? यहाँ पर आप ये भी देख लीजिए इनकी टैगलाइन, बेटियां हैं घर की शान, उनकी शिक्षा और स्वास्थ्य का रखें पूरा ध्यान, मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना। तो गवर्नमेंट जो है वो अलग अलग प्रकार से एडवर्टीजमेंट कर रही है, अलग अलग प्रकार से लोगों को जागरूक भी कर रही है, स्कीम्स के माध्यम से आर्थिक रूप से कैपेबल कर रही है, वुमेन एम्पावरमेंट के लिए प्रयास कर रही है। लेकिन कहीं ना कहीं आ, सरकार की योजनाएं इसलिए भी विफल हो जाती हैं क्योंकि भ्रष्टाचार तो एक रीजन है ही, साथ ही साथ एक रीजन ये है कि लोग जो हैं वो कहीं ना कहीं उसी स्टीरियोटाइप मेंटलिटी को लेकर चल रहे हैं, उसी रूढ़िवादी विचारधारा को लेकर चल रहे हैं और वो बदलाव पूरे तरीके से अभी भी पूरे क्षेत्रों में नहीं चाहते हैं। उनको लगता है कि जो पुरानी चीजें चल रही हैं वो ठीक हैं और उनके आधार पर वो वैसा ही चलते रहते हैं। तो सरकार की योजनाओं का लाभ लीजिए, सरकार की योजनाओं का लाभ लेकर बेटियों को भी पढ़ाइए और बेटियों को भी आत्मनिर्भर बनाइए। बात समझ में आ रही है? हर गवर्नमेंट लगभग बेटियों के लिए, उनके शिक्षा के लिए अलग अलग प्रकार से प्रयास करती है। सोशल रीजन हो तो उसके लिए भी, इकोनॉमिक हो तो उसके लिए भी, हर आधार पर सरकार जो है वो चाहती है कि बेटियां जो हैं वो पढ़ लिख कर आत्मनिर्भर बने। बात समझ में आ रही है? तो याद रखिएगा किसके द्वारा किया गया है, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। क्वेश्चन नंबर नाइन की अगर हम बात करते हैं तो recently India and which country have signed MOU to enhance cooperation in civil aviation. हाल ही में भारत और किस देश ने नागरिक उड्डयन में सहयोग बढ़ाने के लिए समझौता ज्ञापन किया है? तो भारत और न्यूजीलैंड की अगर हम बात करें, इन दोनों के बीच में सिविल एविएशन के फील्ड में क्या हुआ है, एमओयू पर हस्ताक्षर किए गए हैं। दोनों देशों के बीच में नागरिक उड्डयन से संबंधित चीजों में बढ़ावा होगा, ट्रांसपोर्टेशन जो है वो बेहतर होंगे और सिविल एविएशन के फील्ड में लगातार इन्वेस्टमेंट और सर्विसेज में इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। इंडिया की अगर बात करते हैं तो इंडिया के जो सिविल एविएशन मिनिस्टर हैं उनका नाम है श्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जी। बात समझ में आ रही है? तो याद रखिएगा कि भारत और न्यूजीलैंड के बीच में अगर आप देखेंगे तो सिविल एविएशन के फील्ड में, ट्रांसपोर्टेशन में और नागरिकों को जो उड्डयन से संबंधित सर्विसेज मिल रही हैं, जो फैसिलिटीज मिल रही हैं, उसमें बढ़ावा देखने को मिलेगा। बात समझ में आ रही है? भारत और न्यूजीलैंड के नागरिक उड्डयन में सहयोग को बढ़ावा देने के लिए एक और समझौता एमओयू साइन किया गया है। दोनों देशों के बीच हवाई परिवहन के विस्तार की संभावनाएं खुल जाएंगी। दोनों देशों के बीच ये पॉइंट याद रखिए, ओपन स्काई पॉलिसी लागू की गई है, ठीक है। और भारत के नागरिक उड्डयन मंत्री जो हैं वो ज्योतिरादित्य सिंधिया जी। क्वेश्चन नंबर टेन की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर टेन जो है वो बोल रहा है कि recently Chokua rice of which state has got GI tag. GI tag के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है कि जीआई टैग क्या होता है, कई बार हम इस पर बात कर चुके हैं। जीआई टैग उस प्रोडक्ट को प्रदान किया जाता है जो प्रोडक्ट किसी पर्टिकुलर प्लेस, किसी पर्टिकुलर स्थान के कारण या वहां के एनवायरनमेंट के कारण या वहां के लोकल लेबर के कारण फेमस हो जाता है। उस जगह के लिए उस प्रोडक्ट को क्या दे देते हैं, जीआई टैग प्रदान कर देते हैं। बात समझ में आ रही है? अभी हाल ही में अगर हम देखें तो चोकुआ चावल जो है उसको जीआई टैग प्रदान किया गया है। चोकुआ चावल जो है उसको जीआई टैग प्रदान किया गया है और वो किस राज्य से संबंधित है तो याद रखिएगा वो असम को प्रदान किया गया है। बात समझ में आ रही है? और असम का एक और राइस के बारे में मैंने आपको बताया था, दोआब राइस। दोआब राइस को भी जीआई टैग जो है वो प्रदान किया गया है। तो यहाँ पर असम से संबंधित कुछ फेमस जीआई टैग जो रिसेंटली प्रदान किए गए हैं उनको हम देख लेते हैं। तो असम ऑर्थोडॉक्स लोगो जो है उसको एग्रीकल्चर फील्ड से रिलेटेड है, उसको जीआई टैग मिला। मूगा सिल्क ऑफ असम जो है उसको हैंडीक्राफ्ट से रिलेटेड है, उसको जीआई टैग मिला। मूगा सिल्क हैंडीक्राफ्ट से रिलेटेड है जो उसको जीआई टैग मिला। असम करबी जिंगर जो है, जिंजर जो है वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, उसको जीआई टैग मिला। तेजपुर की लीची को एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, उसको जीआई टैग मिला। जोहा राइस की बात करें एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, उसको जीआई टैग मिला। बोका चावल की बात करें एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, असम से ही संबंधित है, उसको जीआई टैग मिला। काजी नीमू की बात करें तो एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, उसको जीआई टैग मिला। और चोकुआ राइस जो अभी हाल ही में हम बात कर रहे हैं असम से संबंधित है, उसको जीआई टैग मिला। तो ये असम को हाल ही में मिले हुए कुछ जीआई टैग हैं, इसको भी आप देख लीजिएगा। बात समझ में आ रही है? तो जीआई टैग से रिलेटेड क्वेश्चन भी काफी पूछे जाते हैं। तो जो भी रिसेंटली जीआई टैग मिले हैं मैं बार बार उनको कराता जा रहा हूं, लगातार कर रहे हैं हम, और जितने जीआई टैग मिलते जा रहे हैं मैं कोशिश कर रहा हूँ ज़्यादा से ज़्यादा कवर करा सकें, बार बार आपको रिकॉल करा सके ताकि आपको चीज़ें याद रह सकें। तो फिलहाल इतनी चीज़ें याद रखिए असम के पॉइंट ऑफ व्यू से कि असम को हाल ही में कितने किस किस फील्ड में जीआई टैग प्रदान किया गया है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन प्रदान किया गया है। तो ये हमारे दस क्वेश्चन थे आपके लिए। जो क्वेश्चन ऑफ द डे है वो ये कि हाल ही में भारत और किस देश ने पांचवी वार्षिक रक्षा वार्ता का आयोजन किया है। न्यूज में है काफी, है ना, आप अगर देखेंगे तो आपको ये मिलेगा। फटाफट इसको देखिए, ढूंढिए और मैसेज करके कमेंट करके मुझे बता दीजिए कि इसका राइट आंसर क्या है। चलिए फिर आप पढ़ाई करते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.